रुपहले पर्दे पर दंगल फिल्म एक सत्य घटना पर आधारित बहुचर्चित फिल्मांकन को काफी सराहा गया, जिसमें गीता और बबीता नामक दोनों बहनों के साहस को बहुत सराहना मिली थी। और ऐसी ही एक तस्वीर अब सिवनी जिले के ग्रामीण अंचल में भी पनप रही है, जिसमें गीता और बबीता नामक दो बहनें जो न केवल आत्मनिर्भर भारत की परिकल्पना को साकार कर रही हैं, बल्कि मिट्टी कला की अनुपम कलाकृतियों को भी बढ़ावा दे रही हैं। देखिए इस खास रिपोर्ट में। परंपरागत तरीके से चली आ रही माटी कला को उगली की दो बेटियां नया आयाम दे रही हैं। गरीबी और लाचारी से तंग होने के बावजूद उगली की दो बेटियां पढ़ाई के साथ साथ पिता के कंधों से कंधा मिलाकर परंपरागत माटी कला को बचाने का प्रयास कर रही हैं। मिट्टी के बर्तनों पर आकर्षक कलाकारी कर लोगों को माटी कला की ओर आकर्षित कर रही हैं। लेकिन माटी कला की इन कलाकृति के लिए बेहतर मंच और अच्छे दाम न मिलने से माटी कला के ये कलाकार हताश होने के साथ साथ आर्थिक संकट से जूझ रहे हैं। वहीं वैश्विक महामारी कोरोना ने कविता बबीता के परिवार के साथ साथ कुम्हारों की भी कमर तोड़ दी है। ऐसे में दोनों बहनों ने प्रदेश सरकार से मदद की गुहार लगाई।
तो घड़े बस सिर्फ सीजन में बिक पाते थे और बाकी समय में फिर ऐसे ही। फिर हमने इंटरनेट वगैरह में देखा, प्लास्टर के, प्लास्टिक के, ये सब, जैसे ये झूमर है, ये ऊन का बनाया हुआ था। तो फिर हमने सोचा क्यों ना मिट्टी के बनाया जाए, तो फिर मिट्टी का बनाए तो बन गया। और ये ये मोबाइल रैक है, ये भी ये भी मिट्टी का है। और भी नए नए डिज़ाइन के ये गमले हैं, जैसे ये पापा बनाते ये गमले चाक से, और फिर हम इसे डेकोरेट कर सक कर देते हैं, तो ये ज़्यादा सुंदर दिखता था घरों की सजावट के लिए। और जिस ये सब की डिमांड बढ़ना चाहिए। ये मार्केट में अभी कम बिक रहे हैं। हम लोग चाहते हैं कि ये हमें मंच मिले और ये ज़्यादा से ज़्यादा इसकी डिमांड बढ़े, जिसके जिससे जिससे हमारी आर्थिक स्थिति सुधर सके और हम आगे बढ़ सकें।
स्वदेशी अपनाओ, जीवन बचाओ। हमारे यहाँ पर मिट्टी के नए नए प्रकार के बर्तन बनाए जाते हैं, जिसका उचित दाम यहाँ पे नहीं मिल पाता है, तो हमें गवर्नमेंट से कुछ कुछ मदद चाहिए जिससे मार्केट में हमें मंच मिल सके और मिट्टी के बर्तनों का की डिमांड बढ़ सके और ज़्यादा से ज़्यादा उचित दाम मिल सके। और चीज़ें बनाते हैं तो बहुत कम रेट पे मिलता है। यदि हमें मार्केट मिल सके, किसी शहर में प्रदर्शनी वगैरह लगती है, वहाँ पे हमें मंच मिल सके तो यही चीज़ें वहाँ पे अधिक दाम में बिक सकेंगी, जिससे हमारी आर्थिक स्थिति में सुधार आ सके और कुम्हार समाज को अधिक से अधिक लाभ मिल सके।
ये दोनों बेटियां कुम्हार जाति के राम किशोर की हैं। बेटियों के अनूठे प्रयोग से पिता राम किशोर की उम्मीदें जाग गईं और उन्होंने इस कलाकृति को आगे बढ़ाने की ठानी है।
तो ये मेरी दो बेटियां हैं, कविता बबीता। इन लोगों ने मुझे एक नया तरीके से कढ़ाई, कुकर, थालियाँ वगैरह का ये बनाने का वो सोचा, तो वो उनको एक दो दो पीस बनाते बनाते मैं इसको अभी बढ़ावा देते जा रहा हूँ। तो ये थोड़ा मार्केट में घर ही में बिक बिक रहे हैं, अभी मार्केट तो मिल नहीं पा रहा है,
कोरोना संकट काल में भोपाल से गायब रहने पर सांसद साध्वी प्रज्ञा ठाकुर ने कहा कि उन्हें टिकट नहीं मिल पाया था, जिसकी वजह से वे नहीं आ पाईं। इसके साथ ही उन्होंने कहा कि कांग्रेस द्वारा दी गई प्रताड़ना से उनका स्वास्थ्य खराब हो गया था। देखिए खास रिपोर्ट।
की कोशिश कर रहे हैं।
कुल मिलाकर बेटियां बेटों से कुछ कम नहीं हैं। इसी कहावत को सार्थक कर रही हैं उगली की ये बेटियां। Bureau report, M P news, Seoni.